संसद में Manipur मुद्दे पर बुरी फंसी मोदी सरकार। कैसे अविश्वास प्रस्ताव पर हुई बहस, विपक्ष की महिला सांसदों ने बीजेपी के छुड़ाए पसीने। विपक्ष के तीन महिला सांसदों के भाषण क्यों हो रहे हैं वायरल? नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख। आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। इस रिपोर्ट में विस्तार से चर्चा करेंगे विपक्ष की तीन महिला सांसदों की, जिन्होंने अविश्वास प्रस्ताव पर बहस के दौरान बीजेपी की बोलती बंद कर दी। कैसे स्मृति ईरानी को दिखाया आईना, कैसे लोकसभा में विपक्ष की तीन महिला सांसदों ने राहुल गांधी के आरोपों को बताया सच, तो कौन है वो महिला सांसद जिन्होंने पूरे तथ्यों के साथ बीजेपी के सभी दावों को किया फेल, चलिए आपको बताते हैं। अविश्वास प्रस्ताव को लेकर सदन में मोदी सरकार चौतरफा घिरी नजर आ रही है। विपक्ष का हर सांसद Manipur की बात कर रहा है, लेकिन सत्ता पक्ष के लोग इस संवेदनशील मुद्दे पर कुछ भी बोलने से बचते नजर आ रहे हैं। आज Manipur बवाल को लेकर 100 से ज्यादा दिन हो चुके हैं, लेकिन हालात आज भी तनावपूर्ण बने हुए हैं। Manipur को लेकर हर तरफ मोदी सरकार की आलोचना हो रही है। वहीं लोकसभा में जब अविश्वास प्रस्ताव पर दूसरे दिन की चर्चा हो रही थी, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम यानी डीएमके सांसद कनिमोझी करुणानिधि ने कहा कि जब Manipur हिंसा से हिल रहा था, केंद्र और राज्य में बीजेपी की डबल इंजन सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी थी। केंद्र सरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुप्पी और राज्य सरकार की निष्क्रियता जो देखती रही कि घरों को जला दिया गया, हथियार लूट लिए गए और लोगों ने एक दूसरे की जान ले ली, महिलाओं को अपमानित किया गया, उत्पीड़न किया गया, परेड कराई गई, उल्लंघन किया गया और मार डाला गया। ये डबल इंजन हाथ पर हाथ धरे देख रही थी और ये कह रही थी कि भाई लड़ रहे हैं। डीएमके नेता ने लोकसभा में मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा में भाग लेते हुए आगे कहा, बीजेपी सरकार ने Manipur के लोगों को विफल कर दिया है। तमिलनाडु की सांसद ने आगे कहा, यह पहली बार था कि न्यायपालिका को राज्य की रक्षा के लिए हस्तक्षेप करना पड़ा। वो Manipur में पीड़ितों की राहत और पुनर्वास की निगरानी और उन्हें मुआवजा देने के लिए हाईकोर्ट के तीन पूर्व महिला न्यायाधीशों की एक समिति गठित करने के supreme court के आदेश का जिक्र कर रही थी। विपक्षी इंडिया प्रतिनिधिमंडल हिस्से के रूप में Manipur का दौरा करने वाली कनिमोझी ने कहा, महाभारत की तरह अपराधियों और झड़पों में मूक दर्शक बने रहने वाले दोनों को भारत के लोगों द्वारा दंडित किया जाएगा। चाहे वो कुकी हो, नागा हो या मैतई, हमने उनकी आंखों में केवल निराशा और हताशा देखी है। मैं प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार से अनुरोध करती हूं कि वो लोगों तक पहुंचें और कहें कि हमें परवाह है और न्याय किया जाएगा। हम जानना चाहेंगे कि क्या सरकार उनके साथ खड़ी है। जब वो बोल रही थी तो द्रमुक सांसदों ने आरोप लगाया कि लोकसभा टीवी का कैमरा कनिमोझी पर फोकस नहीं कर रहा था और इसके बजाय सांसद किरीट सोलंकी को दिखाया जा रहा था, जो सभापति की कुर्सी पर बैठे थे। लेकिन कनिमोझी का यह बयान अब तेजी से वायरल हो रहा है। विपक्ष की महिला सांसद कनिमोझी के इन आरोपों से बीजेपी बच नहीं पाई। Manipur पर जिस तरह से विपक्षी सांसदों ने मोदी सरकार को घेरा है, उसे बीजेपी काफी बेबस नजर आ रही है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर बोलते हुए शिरोमणि अकाली दल की सांसद हरसिमरत कौर बादल ने मोदी सरकार से लेकर कांग्रेस सभी पर निशाना साधा। भटिंडा से सांसद हरसिमरत कौर ने कहा कि इस सत्र को चलाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव की जरूरत पड़ी। संसदीय लोकतंत्र का ये हाल हो गया है कि इस सदन में कोई चर्चा नहीं की जाती। उन्होंने कहा कि स्थिति यह है कि अविश्वास प्रस्ताव लाकर सदन में मणिपुर पर चर्चा हो रही है। हरसिमरत कौर ने कहा कि यही कारण है कि इस सरकार के पिछले नौ साल में सबसे कम सीटिंग्स हैं। ये संख्या बल की बात नहीं है, ये तो सरकार के पक्ष में है। सवाल यह है कि इस देश में सबका साथ और सबका विश्वास इस सरकार के साथ है या नहीं। हकीकत यह है कि इस देश के किसान, इस देश के गरीब मजदूर, इस देश के अल्पसंख्यक, सिख, मुसलमान, इन सब लोगों का विश्वास इनके साथ है। क्या सरकार में इन लोगों का विश्वास है? मणिपुर के मामले में तो ये साफ है कि वहां के लोगों का बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। आजादी के अमृतकाल में भी हम लोग अत्याचार पर चर्चा कर रहे हैं, ये पूरी तरह से शर्मनाक है। तृणमूल कांग्रेस और द्रमुक ने बुधवार को सरकार पर मणिपुर में संकट को हल करने के लिए कुछ नहीं करने और मुद्दे पर चुप्पी बनाए रखने का आरोप भी लगाया। सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर बहस के दौरान लोकसभा में बोलते हुए टीएमसी सदस्य काकोली घोष दस्तीदार ने आरोप लगाया कि मणिपुर में डबल इंजन सरकार विफल हो गई है और केंद्र जातीय हिंसा प्रभावित मणिपुर में वास्तविक स्थिति को कवर कर रहा है। उन्होंने ये भी दावा किया कि सरकारी शस्त्रागारों से हथियार चोरी हो रहे हैं और हैरानी जताई कि क्या ये राज्य सरकार की मिलीभगत से किया जा रहा है। क्या ये जातीय सफाई अभियान है? दस्तीदार ने आरोप लगाया कि मणिपुर संकट मिजोरम सहित दूसरे पूर्वोत्तर राज्यों में फैल रहा है, जहां लोगों के एक वर्ग को राज्य से बाहर निकाला जा रहा है। टीएमसी सांसद ने यह भी जानना चाहा कि सत्ता पक्ष के सदस्य मणिपुर की स्थिति के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं। दस्तीदार ने कहा कि सरकार मणिपुर के बारे में बात क्यों नहीं करती, सरकार रिपोर्ट कार्ड क्यों नहीं दे रही है, ये चुनाव का समय नहीं है। दस्तीदार ने कहा कि डबल इंजन सरकार लोगों का नरसंहार, तबाही, अराजकता से बचाने में पूरी तरह से विफल रही है। काकोली घोष ने दावा किया कि मणिपुर में 5000 से 6000 घर जला दिए गए हैं और महिलाओं पर अत्याचार, छेड़छाड़ और उत्पीड़न किया गया है। टीएमसी नेता ने कहा कि राहत शिविरों में भोजन और स्वच्छता की कोई उचित सुविधा नहीं है और सत्ता पक्ष के पास इस बारे में बात करने की हिम्मत नहीं है। मणिपुर मुद्दे से पहले टीएमसी सांसद महंगाई को लेकर भी मोदी सरकार को घेर चुकी हैं। संसद के मानसून सत्र में बढ़ती महंगाई पर विपक्षी मोदी सरकार पर हमलावर है। सोमवार को टीएमसी की राज्यसभा सांसद काकोली घोष ने इसका अनोखा विरोध किया था। उन्होंने देश की उच्च सदन में कच्चा बैंगन चबाया। काकोली घोष का राज्यसभा में कच्चे बैंगन को दांत से चबाती हुई तस्वीरें खूब वायरल हुई थी। इस फोटो के सामने आने के बाद टीएमसी सांसद का बयान भी सामने आया था। काकोली घोष ने इस अनोखे विरोध पर कहा कि देश में गैस सिलेंडर के दाम इतने महंगे हो गए हैं कि अब सब्जी को पकाकर खाना मुश्किल हो गया है। इस वजह से सब्जी को कच्चा ही खाना पड़ रहा है। मणिपुर जातीय संघर्ष पर मोदी सरकार के खिलाफ लाए गए अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान संसद के मानसून सत्र में पक्ष और विपक्ष के बीच जोरदार बहस देखी गई। अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा की शुरुआत करते हुए असम से कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने पहले दिन मोदी सरकार पर जोरदार हमला बोला और कहा था कि चुनाव से पहले उत्तराखंड से लेकर गुजरात और त्रिपुरा तक के मुख्यमंत्रियों को बीजेपी ने बदल दिया, लेकिन मणिपुर में इतनी बड़ी हिंसा के बावजूद राज्य के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह के खिलाफ आखिर क्यों नहीं लिया एक्शन। हालाँकि काफी हद तक उनका ये सवाल वाजिब भी लगता है, लेकिन इसका जवाब अगले ही दिन गृहमंत्री अमित शाह ने दिया। उन्होंने कहा कि सीएम तब बदले जाते हैं जब वो सहयोग ना करें। केंद्रीय गृह मंत्री ने आगे कहा कि मणिपुर में टकराव शांत हो रहा है। अविश्वास प्रस्ताव के दूसरे दिन की चर्चा में सबसे पहले कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने बयान दिया था। हालाँकि कयास पहले दिन लग रहे थे कि वो बयान देंगे। उन्होंने जब चर्चा की शुरुआत की तो पहले भारत जोड़ो का जिक्र किया। सबसे पहले उन्होंने संसद सदस्यता बहाली के लिए धन्यवाद दिया। इसके बाद उन्होंने रूमी का उदाहरण देते हुए कहा कि जो शब्द दिल से आते हैं वो दिलों में जाते हैं, इसलिए वो दिल से ही बात करेंगे। उन्होंने कहा, पिछले साल 130 दिनों के लिए भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक के लिए गया। लोगों ने पूछा, राहुल तुम क्यों चल रहे हो, कन्याकुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो? मुझसे जवाब नहीं निकलता था, शायद मुझे नहीं मालूम था। जब कन्याकुमारी से यात्रा शुरू की तो सोच रहा था कि हिंदुस्तान को समझाना चाहता हूं, लेकिन गहराई से मुझे मालूम नहीं था। थोड़ी देर में बात समझ आने लगी। जिस चीज से प्यार था, जिस चीज के लिए मैं मरने को तैयार हूं, जिस चीज के लिए जेल जाने को तैयार हूं, उस चीज को समझना चाह रहा था। आज मैं उस भावना को देखूं तो वो अहंकार था। राहुल गांधी ने अविश्वास प्रस्ताव पर अपनी बात रखते हुए बीजेपी सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए, साथ ही मोदी सरकार को आईना दिखाया। वहीं महिला सांसदों के बयान ने भी बीजेपी सरकार की मुश्किलें बढ़ा रखी हैं, लेकिन विपक्ष को अब तक अपने सवालों का जवाब नहीं मिला है। लेकिन विपक्ष की तरफ से जिस तरह महिला सांसदों ने कमान संभाली वो काबिले तारीफ है। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।